दोस्तों, आज हम लोग एक इंग्लिश नॉवलिस्ट Jane Austen की लिखी एक famous novel Pride and Prejudice को पढ़ेंगे। दोस्तों, ये नॉवल एक रोमांटिक नॉवल है और साथ ही ये नॉवल काफ़ी लंबा है। टोटल 61 चैप्टर्स हैं इस नॉवल के अंदर। तो मैं सीधा कहानी बताना शुरू करता हूँ। दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है मिस्टर एंड मिसेस बेनेट से। इन दोनों की पांच बेटियां हैं और कोई भी बेटा नहीं है, जिसके कारण मिस्टर बेनेट की जितनी भी प्रॉपर्टी है वो उनके बाद उनके ही किसी रिश्तेदार के नाम हो जाएगी। तो मिस्टर बेनेट की प्रॉपर्टी किसके नाम होगी ये मैं कहानी के आगे बताऊंगा। अभी फ़िलहाल बात करते हैं मिसेस बेनेट की। तो मिसेस बेनेट की जीवन का बस एक ही सपना है कि किसी तरह उनकी पांचों बेटियों की शादी हो जाए। तो चलिए मैं बेनेट फैमिली की पांचों बेटियों से आपको मिलाता हूँ। सबसे बड़ी बेटी है Jane बेनेट। ये दिखने में अन्य लड़कियों से काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। दूसरी नंबर वाली बेटी है एलिजाबेथ बेनेट। इसे लोग प्यार से एलिजा और लिजी कह के बुलाते हैं। एलिजाबेथ इस कहानी की हीरोइन है। ये हर एक बात को तर्कपूर्ण ढंग से सोचती है। लोगों को समझने की इसे बड़ी अच्छी समझ है, पर कहानी में एलिजाबेथ कहानी के हीरो को ही समझने में गलती कर देती है, जिसके कारण एलिजाबेथ को कहानी में प्रेजुडिस कहा गया है। तीसरी नंबर वाली बेटी है मेरी बेनेट। मेरी को बुक्स पढ़ना काफ़ी ज़्यादा पसंद है। चौथी नंबर वाली बेटी है कैथरीन बेनेट। कैथरीन को प्यार से लोग किटी कह के बुलाते हैं। और ये है बेनेट सिस्टर्स की सबसे छोटी बहन लीडिया बेनेट। लीडिया घर में सबसे छोटी होने के कारण अपनी माँ की सबसे ज़्यादा दुलारी है, जिसके कारण लीडिया थोड़ी बिगड़ गई है। और कहानी के अंत में लीडिया कुछ ऐसा करेगी जिससे बेनेट फैमिली का नाम थोड़ा ख़राब होगा। एक दिन मिसेस बेनेट मिस्टर बेनेट को बताती है कि पास के गांव नेदरफील्ड पार्क में जो घर काफ़ी लंबे समय से खाली था उसे एक पैसे वाला यंग लड़का ने खरीद लिया है और वहां रहने के लिए आया है। मिस्टर बेनेट उस लड़के का नाम पूछता है। मिसेस बेनेट बताती है कि उसका नाम बिंगले है, जो कि नॉर्थ ऑफ England हार्टफोर्डशायर से आया है, जो कि कुंवारा है और साल का चार से पाँच हज़ार पाउंड कमाता है। अब मैंने आपको बताया था कि मिसेस बेनेट के जीवन का बस एक ही सपना है, अपनी बेटियों की शादी करवाना। तो मिसेस बेनेट मिस्टर बेनेट को बोलती है कि आप जाके बिंगले से मिलो ताकि उनकी पांचों बेटियों में से किसी से उसकी शादी हो जाए। पर मिस्टर बेनेट बिंगले के पास जाने से साफ मना कर देता है। लेकिन शाम को यह पता चलता है कि मिस्टर बेनेट तो आज सुबह ही बिंगले से मिल चुका था और अपने घर बिंगले को आने के लिए वो इनवाइट भी किया है। अगले दिन मिस्टर बिंगले मिस्टर बेनेट के घर उनके लाइब्रेरी में आता है और वहाँ पर दस मिनट तक रुकता है। बिंगले भी बेनेट सिस्टर्स के खूबसूरती के बारे में सुन रखा था। बिंगले लेकिन बेनेट सिस्टर्स को मिल नहीं पाता है। लेकिन बेनेट सिस्टर्स बिंगले को ऊपर वाले कमरे के खिड़की से देख रही थी।
बिंगले ब्लू कलर का कोट पहना था और काले रंग के घोड़े पर सवार होकर आया था। यहीं पर बेनेट फैमिली बिंगले को अपने यहाँ डिनर पे इनवाइट करता है, पर मिस्टर बिंगले डिनर पे नहीं आता है। तो बेनेट फैमिली को पता चलता है कि बिंगले अपने घर हार्टफोर्डशायर गया है, क्योंकि नेदरफील्ड के पास मेरिटन में एक बहुत ही बड़ा पार्टी होने वाला था। तो बिंगले अपने रिश्तेदारों को लेने के लिए अपने घर गया था। पार्टी वाले दिन मेरिटन असेंबली में जहां पर पार्टी हो रही थी, उस पार्टी में काफ़ी लोग आए हुए थे। ज़्यादातर उस पार्टी में खूबसूरत लड़कियां नज़र आ रही थी। मेरिटन असेंबली में बेनेट सिस्टर्स, मिसेस बेनेट भी प्रेजेंट थी। तभी मिस्टर बिंगले अपने रिश्तेदारों के साथ मेरिटन असेंबली में आता है। बिंगले के साथ उसकी बड़ी बहन लुइसा, लुइसा का हस्बैंड मिस्टर हर्ट्स, बिंगले की छोटी बहन कैरोलिन और बिंगले का एक दोस्त जो कि इस कहानी का हीरो है, मिस्टर डार्सी आता है। दोस्तों, तो अब कहानी में कहानी की हीरो की भी एंट्री हो गई है। तो मैंने आपको बताया था कि एलिजाबेथ जो कि इस कहानी की हीरोइन है, उसे प्रेजुडिस से दिखाया गया है। तो जाहिर सी बात है कहानी के हीरो को प्राइड से दिखाया गया होगा। तो देखते हैं मिस्टर डार्सी में प्राइड नाम की कोई चीज़ है या नहीं। तो जैसे ही बिंगले पार्टी में इंटर करता है, सभी लड़कियों की ध्यान बिंगले की ओर चली जाती है, पर तुरंत ही उनका ध्यान मिस्टर डार्सी की ओर चला जाता है, क्योंकि डार्सी बिंगले से ज़्यादा हैंडसम था और ज़्यादा पैसे वाला था। पर डार्सी की अमीरी ही उसकी दिक्कत थी, वह किसी से भी सीधी मुँह बात नहीं करता था, वो थोड़ा घमंडी टाइप का था। तो पार्टी चल रही थी और बिंगले और जेन एक साथ डांस कर रहे थे। यूँ समझ लीजिए कि दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। तभी बिंगले की नज़र अपने दोस्त डार्सी पे पड़ती है। डार्सी एक कोने में अकेले खड़ा था। बिंगले डार्सी के पास जाता है और उसे डांस करने के लिए कहता है, पर डार्सी बोलता है, यहाँ कोई लड़की मेरे लायक नहीं है कि मैं उनके साथ डांस कर सकूं। तभी बिंगले बोलता है कि यहाँ तो कई सारी लड़कियाँ हैं और वो काफ़ी खूबसूरत है, मैंने इतनी सारी खूबसूरत लड़कियाँ एक साथ कभी नहीं देखा था। तुम्हें इन लड़कियों के साथ डांस करना चाहिए और पार्टी को एंजॉय करना चाहिए। तो इस पर डार्सी जेन की तरफ इशारा करते हुए कहता है, पर सारी खूबसूरत लड़कियों के साथ तो तुम्हें डांस कर रहे हो। तो बिंगले कहता है, वाकई में जेन काफ़ी खूबसूरत है और उतनी ही अच्छी भी है, लेकिन इसी कमरे में ही जेन से छोटी वाली बहन है जो कि जेन की तरह ही खूबसूरत है, तुम्हें उसके साथ डांस करना चाहिए। बिंगले एलिजाबेथ की तरफ इशारा करते हुए डार्सी को कहता है, वो देखो वो तुम्हारे पीछे ही बैठी है। डार्सी पीछे मुड़ता है और एलिजाबेथ की आंखों में देखता है। डार्सी को एलिजाबेथ की आंखें काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। डार्सी बिंगले को कहता है, एलिजाबेथ तो काफ़ी खूबसूरत है, पर वह मेरे लायक नहीं है कि मैं उसके साथ डांस कर सकूं। डार्सी बिंगले को कहता है कि तुम बेकार में ही अपना समय गंवा रहे हो, तुम्हें वापस जाकर अपने पार्टनर के साथ डांस करना चाहिए। बिंगले वापस जाकर जेन को डांस करने के लिए पूछता है और जेन के साथ डांस करने लगता है। पर एलिजाबेथ बिंगले और डार्सी की सारी बातें सुन ली थी और सारी बातें सुनने के बाद डार्सी पे वह काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और उसे एक घटिया और घमंडी इंसान मान लेती है।
पार्टी खत्म होने के बाद बेनेट फैमिली अपने घर लॉन्गबॉर्न आ जाती है। पार्टी में मिस्टर बिंगले ने जेन के साथ दो बार डांस किया। इस बात का विश्वास जेन को अभी तक नहीं हो रहा था। तो एलिजाबेथ जेन को बताती है कि मिस्टर बिंगले को मैंने पार्टी में बोलते सुना था कि तुम वहाँ पर मौजूद सभी लोगों में पाँच गुना ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। और इसके बाद एलिजाबेथ और जेन के बीच मिस्टर बिंगले और मिस्टर डार्सी की बात होने लगती है। उन लोगों में बातचीत होती है कि मिस्टर बिंगले और मिस्टर डार्सी बचपन के मित्र हैं और उनकी मित्रता काफ़ी गहरी है, फिर भी दोनों में काफ़ी अंतर है। मिस्टर बिंगले सबसे अच्छे से बात करने वाला है, एक अच्छा इंसान है। वहीं उसका दोस्त मिस्टर डार्सी काफ़ी ज़्यादा घमंडी है और किसी से भी सीधी मुंह बात नहीं करता है। वहीं दूसरी ओर नेदरफील्ड में भी बिंगले सिस्टर्स जेन और अपने भाई मिस्टर बिंगले की ही बात कर रहे थे। वे लोग भी जेन और मिस्टर बिंगले को एक साथ देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश थे। पर मिस्टर डार्सी मिस्टर बिंगले को कहता है, जेन काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है, फिर भी वो तुम्हारे लायक नहीं है क्योंकि उसकी फैमिली तुम्हारे जितने पैसे वाला नहीं है। यार ये डार्सी का क्या होगा पता नहीं, ना तो खुद खुश रहेगा ना किसी और को खुश रहने देगा। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। अब जेन और मिस्टर बिंगले की मुलाकात कई बार हो चुकी थी और दोनों एक दूसरे को चाहने भी लगे थे। एक दिन एलिजाबेथ की मुलाकात डार्सी से एक पार्टी में होती है। मैंने आपको पहले ही बताया था डार्सी को एलिजाबेथ की आंखें बड़ी पसंद थी और ऐसा लग रहा था कि डार्सी भी एलिजाबेथ को अब चाहने लगा है, पर उसका घमंड उसे रोक रहा है। अब डार्सी एलिजाबेथ से डांस करने के लिए पूछता है, पर एलिजाबेथ तो डार्सी से पहले से ही काफ़ी गुस्सा थी, तो वो साफ इनकार कर देती है डार्सी के साथ डांस करने से। कुछ दिन के बाद जेन के पास कैरोलिन बिंगले का एक पत्र आता है। जेन उस पत्र को खोलती है और उसको पढ़ने के बाद काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है क्योंकि कैरोलिन और लुइसा ने जेन को अपने घर डिनर पे बुलाया था। जेन घोड़े पर सवार होकर नेदरफील्ड जाती है, पर रास्ते में ही जोर से बारिश हो जाती है और अगले दिन नेदरफील्ड से बेनेट फैमिली के पास एक पत्र आता है जिसमें लिखा हुआ था बारिश में भीगने के कारण जेन की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है और जब तक जेन पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाती है वो नेदरफील्ड में ही रहेगी। जेन के बारे में खबर पाते ही एलिजाबेथ को जेन की काफ़ी ज़्यादा चिंता होने लगती है। एलिजाबेथ अपने माता पिता से कहती है कि वो जेन को इसी समय देखने के लिए जाएगी, पर प्रॉब्लम ये था कि घोड़ा तो जेन लेकर गई थी, तो एलिजाबेथ बोलती है कि वो पैदल ही चल कर जाएगी। बेनेट फैमिली एलिजाबेथ को समझाने की कोशिश करते हैं कि पिछली रात जोरदार बारिश हुई थी जिसके कारण पूरे रास्ते में कीचड़ होगा, और नेदरफील्ड लॉन्गबॉर्न से तीन मील दूर है, पर एलिजाबेथ किसी की नहीं सुनती है। तब कैथरीन और लीडिया कहती है कि वो एलिजाबेथ को मैरिटन तक छोड़ने के लिए जाएगी, जो कि लॉन्गबॉर्न से एक मील दूर था। दोस्तों, दरअसल बात यह था कि मैरिटन में मिसेस बेनेट की बहन मिसेस फिलिप्स और उनके हस्बैंड मिस्टर फिलिप्स रहा करते थे, तो अक्सर बेनेट सिस्टर्स अपनी मौसी के यहाँ जाया करते थे। और अभी मैरिटन में आर्मी की कुछ टुकड़ी रुकी हुई है और उस सेना के जो प्रमुख हैं कैप्टन कार्थर, वो फिलिप्स के काफ़ी अच्छे मित्र हैं। तो कैथरीन और लीडिया आर्मी के परेड को देखने जाना चाहती थी। अब तीनों बहन अपने घर से पैदल ही निकल पड़ती है। कैथरीन और लीडिया मैरिटन में ही रुक जाती है। एलिजाबेथ कीचड़ से भरे पड़े रास्ते और खेतों से होते हुए नेदरफील्ड पहुंच जाती है। एलिजाबेथ के कपड़े भी रास्ते में कीचड़ के कारण काफ़ी ज़्यादा गंदे हो गए थे। एलिजाबेथ को अचानक नेदरफील्ड में देखकर वे लोग भी हैरान हो जाते हैं। बिंगले सिस्टर्स एलिजाबेथ से कहती है, तुम इतनी सुबह वह भी अकेले इतने खराब मौसम में पैदल चल कर आई हो। एलिजाबेथ कहती है, हाँ, मुझे जेन की काफ़ी ज़्यादा चिंता हो रही थी। एलिजाबेथ को जेन के कमरे में ले जाया जाता है। एलिजाबेथ देखती है जेन के सिर में काफ़ी ज़्यादा दर्द था, उसे बुखार भी था और उसका गला भी खराब था। जेन अपनी बहन को अचानक अपने पास देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। जेन एलिजाबेथ को बताती है यहाँ पर हर कोई उसका ध्यान रख रहा है। एलिजाबेथ दिन भर जेन के पास रहने के बाद शाम में एलिजाबेथ जेन को कहती है, अब मुझे घर जाना होगा। जेन कहती है, लिजी, काश तुम मेरे पास रुक सकती। तभी बेनेट सिस्टर्स एलिजाबेथ से कहती है, हाँ अवश्य, अगर जेन चाहती है तो तुम्हें यहाँ रुक जाना चाहिए। और फिर एक नौकर बेनेट फैमिली के घर जाकर एलिजाबेथ के लिए कपड़े ले आता है। इस बीच नेदरफील्ड के सभी लोग डिनर करते हैं। एलिजाबेथ जल्दी से अपना डिनर कंप्लीट करके जेन के पास चली जाती है। इस पर लुइसा कहती है, देखो वह कितना असभ्य है, ना तो उसे बात करने आती है, ना कोई स्टाइल है और ना ही कोई अंदाज है। तभी कैरोलिन कहती है, और आज सुबह वह कैसी दिख रही थी, उसके कपड़े कीचड़ से भरे हुए थे। कैरोलिन डार्सी से कहती है, और आप मिस्टर डार्सी, मुझे विश्वास है आपने उसके गंदे कपड़े देखे होंगे। डार्सी कहता है, नहीं बिल्कुल नहीं, लेकिन मैंने उसके खूबसूरत आंखों को देखा था और मुझे लगता है कि वह बहुत ही ज़्यादा आकर्षक लग रही थी और वह अपनी बहन से कितना ज़्यादा प्यार करती है। कुछ समय के बाद जब जेन सो जाती है तो एलिजाबेथ नीचे हॉल में आ जाती है, जहां पर सभी लोग बैठ के बातें कर रहे थे। मिस्टर बिंगले जेन की तबीयत को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंतित था और कुछ सोच रहा था। जैसे ही एलिजाबेथ नीचे आती है, डार्सी एलिजाबेथ के पास जाता है और बोलता है, मुझे आशा है कि अब वह स्वस्थ होगी। एलिजाबेथ कहती है, अब चिंता की कोई कारण नहीं है। इसके बाद दोनों अपने अपने स्थान पर जाकर बैठ जाते हैं। डार्सी कुछ सोचते हुए कुछ लिख रहा था।
ऐसा मानो कि वह एलिजाबेथ से प्यार करने लगा था, पर उसकी अमीरी उसके रास्ते का बाधा बन रही थी। इधर कैरोलिन बिंगले डार्सी और एलिजाबेथ को एक साथ देखकर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो रही थी, क्योंकि कैरोलिन डार्सी से प्यार करती थी और वह उससे शादी करना चाहती थी। और कैरोलिन को अब वह विश्वास भी हो गया था कि डार्सी एलिजाबेथ को पसंद करने लगा है। कैरोलिन अपने मन में कहती है अपने आप को, मुझे डार्सी का मन बदलने के लिए जो कुछ मैं कर सकती हूँ मैं करूँगी। खैर, कुछ दिन के बाद रविवार को जेन पूरी तरह से ठीक हो जाती है और दोनों बहनें अपने घर वापस आ जाती है। मिस्टर बेनेट दोनों बहनों को देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं। अगले दिन जब बेनेट फैमिली एक साथ ब्रेकफास्ट कर रहे थे, तभी मिस्टर बेनेट के पास एक पत्र आता है। पत्र को देखते ही मिस्टर बेनेट अपने परिवार को बोलता है, यह पत्र उस आदमी का है जो मेरी मृत्यु के बाद आप सभी को इस घर से बाहर निकाल सकता है। मिसेस बेनेट गुस्से से बोलती है, वह भयानक आदमी। दोस्तों, मैंने आपको कहानी के शुरुआत में ही बताया था कि मिस्टर बेनेट की प्रॉपर्टी उनके ही किसी रिश्तेदार के नाम हो जाएगी और मिस्टर बेनेट के पास अभी जो पत्र आया है वो उसी व्यक्ति का है। उसका नाम है मिस्टर विलियम कॉलिन्स। दोस्तों, mister William Collins mister Bennet का ही कजन है और मिस्टर कॉलिन के पिता की मृत्यु तभी हो गई थी जब मिस्टर कॉलिन काफ़ी छोटा था, लेकिन उसके पहले से ही मिस्टर बेनेट और मिस्टर कॉलिन के फैमिली के बीच किसी बात को लेकर लड़ाई चल रही थी। मिस्टर बेनेट उस पत्र को पढ़ता है। मिस्टर बेनेट अपने परिवार को बोलता है, उसने लिखा है, हमारे परिवारों के बीच जो झगड़ा चल रहा है उसका उसे खेद है। वह हमसे मिलकर हमसे मित्रता करना चाहता है। बेनेट सिस्टर्स कहती है, यह तो अच्छी बात है, उसने आपको पत्र क्यों लिखा है, हम तो उसे जानते भी नहीं हैं। मिस्टर बेनेट आगे बोलता है, अभी अभी लेडी कैथरीन डी बॉर्ग, जो सर लुइस डी बॉर्ग की विडो है, उन्होंने मिस्टर कॉलिन को केंट की एक चर्च में पादरी के पद पर नियुक्त किया है। मिस्टर कॉलिन ने आगे लिखा है, अगर मैंने कभी आपकी लड़कियों को कोई कष्ट दिया हो तो मुझे उसका खेद है। उसने लिखा है, मैं उनसे मित्रता करना चाहूँगा। मिसेस बेनेट कहती है, देखो बात तो वह सही कह रहा है। मिस्टर बेनेट कहता है, वह आज दोपहर चार बजे आना चाहता था, मैंने उसे लिख दिया है कि वो आ जाए। मिस्टर कॉलिन्स अपने समय पे ही चार बजे आता है। सारा बेनेट परिवार मिस्टर कॉलिन्स का स्वागत करता है। थोड़ी देर के बाद डिनर के समय कॉलिन्स अपने संरक्षिका लेडी कैथरीन डी बॉर्ग की ही बातें करता रहा। कॉलिन्स कहता है, कई लोग कहते हैं कि वह घमंडी है, लेकिन वह मुझ पर बहुत ही कृपालु रही है। उनके कारण ही आज मेरे पास एक अच्छा घर है, पैसे हैं। उनका विचार है कि मुझे शीघ्र ही विवाह कर लेना चाहिए। अगली सुबह मिस्टर कॉलिन्स मिसेस बेनेट को कहता है, मेरी इच्छा थी कि आपकी सुंदर बेटियों में से एक से मैं विवाह करूं, इस तरह से हम अपने पुराने झगड़ों को भी समाप्त कर सकते हैं। मिसेस बेनेट खुशी से बोलती है, यह तो अच्छी बात है। मिसेस बेनेट मिस्टर कॉलिंस को बताती है, मेरी सबसे बड़ी बेटी की सगाई जल्द ही मिस्टर बिंगले के साथ होने वाली है। तो मिस्टर कॉलिंस कहता है कि फिर मैं एलिजाबेथ के साथ विवाह कर सकता हूँ। दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि मिसेस बेनेट की जीवन का बस एक ही सपना है, अपनी बेटियों की शादी करवाना। और अब मिसेस बेनेट की दो बेटियों की सगाई लगभग तय थी। मिसेस बेनेट भी काफ़ी खुश थी, उन्हें अपने सौभाग्य पर विश्वास भी नहीं हो रहा था। उसी दिन दोपहर में बेनेट सिस्टर्स मिस्टर कॉलिंस को लेकर मेरिटन अपने मौसी के यहाँ जाती है, पर रास्ते में ही उनकी मुलाकात मिस्टर विकम से होती है। मिस्टर विकम कुछ ही दिन पहले सेना में भर्ती हुआ था। मिस्टर विकम दिखने में काफ़ी हैंडसम था, पर दोस्तों मिस्टर विकम ही इस कहानी का विलन है। वो कैसे, कहानी में आगे पता चलेगा। बेनेट सिस्टर्स और मिस्टर कॉलिंस मिस्टर विकम से बात कर रहे थे, तभी मिस्टर बिंगले और मिस्टर डार्सी अपने घोड़े पर सवार होकर वहां आता है। दरअसल वे लोग जेन के पास आ रहे थे उसकी तबीयत की जायजा लेने के लिए। तभी मिस्टर डार्सी और मिस्टर विकम की नज़र एक दूसरे पर पड़ती है। डार्सी विकम को देखते ही काफ़ी गुस्सा हो जाता है और वहां से चला जाता है। मिस्टर विकम भी बिना कुछ बोले वहां से चला जाता है। बेनेट सिस्टर्स को दोनों का व्यवहार काफ़ी ज़्यादा अजीब लगता है। अगली रात फिलिप्स फैमिली के यहाँ एक बड़ी सी पार्टी होती है। बेनेट सिस्टर्स भी वहाँ थी, साथ ही सेना के कई अफसर भी आए थे। इन सभी के अलावा मिस्टर विकम भी उस पार्टी में आया था और मिस्टर विकम अपने वर्दी में दूसरों से काफ़ी ज़्यादा हैंडसम लग रहा था। कई लड़कियों की नज़र केवल मिस्टर विकम पे थी। खैर, पार्टी चल रही थी, कुछ लोग ताश का खेल खेल रहे थे, लेकिन मिस्टर विकम एलिजाबेथ से बातें कर रहा था। मिस्टर विकम एलिजाबेथ से कहता है, कल मैं जब मिस्टर डार्सी से मिला था तब क्या तुम मेरे व्यवहार से हैरान हुई थी? क्या तुम उसे ठीक से जानती हो? एलिजाबेथ कहती है, बहुत अच्छे से। मुझे वह काफ़ी असभ्य और प्राइड से भरा हुआ लगता है। यहाँ हर कोई उसके आचरण को नापसंद करता है। मिस्टर विकम कहता है, मैं तो हैरान हूँ, अधिकतर लोग उसे पसंद करते हैं। डर्बीशायर में उसकी काफ़ी प्रॉपर्टी है, वह काफ़ी धनी है और विशिष्ट है। विकम आगे बताता है, हम एक साथ बड़े हुए थे, मेरे पिता उसके पिता के लिए काम करते थे। डर्सी के पिता ने अपनी वसीयत में मेरे नाम अपनी सबसे अच्छी चर्च लिखी थी। मैं एक पादरी बन सकता था, पर डार्सी के पिता की मृत्यु के बाद जब अवसर आता है तो डार्सी ने वह चर्च किसी और को दे दी, इसलिए मैं सैनिक बना। एलिजाबेथ चौंक जाती है। एलिजाबेथ कहती है, वह ऐसा भी कर सकता है, कितना दुष्ट है वो। एलिजाबेथ विकम से पूछती है, डार्सी की बहन किस तरह की लड़की है? विकम बोलता है, अपने भाई जैसी। बचपन में हम दोनों मित्र थे, अब वह पंद्रह या सोलह वर्ष की है।
सुंदर है, लेकिन मेरे लिए उसका कोई महत्व नहीं है। एलिजाबेथ कहती है, मैं समझ नहीं पा रही हूँ, डार्सी और मिस्टर बिंगले अच्छे मित्र कैसे हो सकते हैं? बिंगले तो इतना दयालु है। तभी मिस्टर विकम मिस्टर कॉलिन को लेडी कैथरीन डिबुर्ग के बारे में बात करते सुनता है। विकम एलिजाबेथ से कहता है, क्या आपकी फैमिली लेडी कैथरीन डिबुर्ग को जानती है? एलिजाबेथ बोलती है, बिल्कुल नहीं। उसने मिस्टर कॉलिन को अपने जागीर में से स्थित एक चर्च का पादरी बना दिया है। विकम एलिजाबेथ से कहता है, lady Catherine de Bourgh mister Darcy की माँ लेडी एनी डार्सी की बहन है। कुछ समय के बाद पार्टी समाप्त हो गई और सारे मेहमान घर चले जाते हैं। एलिजाबेथ अपने घर आने के बाद भी विकम के बारे में ही सोचते रहती है। मानो एलिजाबेथ को विकम से प्यार हो गया है। कुछ दिन बीत गए। एलिजाबेथ ने महसूस किया कि मिस्टर कॉलिन उसे ही देखते रहता है और अगले दिन मिस्टर कॉलिन्स एलिजाबेथ को प्रपोज करता है। मिस्टर कॉलिन्स एलिजाबेथ से कहता है, चूँकि तुम्हारे पिता का धन मुझे विरासत में मिलेगा तो मैं तुमसे विवाह करना चाहता हूँ और तुम्हारी माँ भी यही चाहती है। पर एलिजाबेथ मिस्टर कॉलिन्स को उसी समय ना कह देती है। एलिजाबेथ कॉलिन्स से कहती है, मैं तुमसे विवाह नहीं कर सकती, ना आज और ना कभी, मैं तुमसे प्यार नहीं करती। और एलिजाबेथ वहाँ से चली जाती है। कुछ देर के बाद मिसेस बेनेट अपने पति से बात करती है। मिस्टर बेनेट, आपको लीजी को समझाना होगा कि वह मिस्टर कॉलिन से विवाह कर ले। वह कहती है कि वह उससे कभी विवाह नहीं करेगी। मिस्टर बेनेट कहता है, और मैं इस पे क्या कह सकता हूँ? मिसेस बेनेट बोलती है, आप उससे बात करें और उसे समझाएं कि अगर वह मिस्टर कॉलिन से विवाह नहीं करेगी तो मैं उससे कभी बात नहीं करूँगी। मिस्टर बेनेट बोलता है, मैं प्रयास करूँगा, उसे यहाँ बुलाओ। एलिजाबेथ वहाँ पर आती है। मिस्टर बेनेट एलिजाबेथ से कहता है, एलिजाबेथ तुम्हारे सामने कठिन समस्या है। अगर तुम मिस्टर कॉलिन के साथ विवाह नहीं करोगी तो तुम्हारी माँ तुमसे बात नहीं करेगी, और अगर करोगी तो मैं तुमसे बात नहीं करूँगा। अपने पिता के सपोर्ट पाने से एलिजाबेथ काफ़ी खुश हो जाती है, पर मिसेस बेनेट अपने पति और एलिजाबेथ से काफ़ी नाराज हो जाती है। तभी एलिजाबेथ की एक friend Charlotte Lucas Bennet family के यहाँ आती है। मिसेस बेनेट चार्लोट को सारी बातें बताती है। चार्लोट भी एलिजाबेथ को समझाती है, पर एलिजाबेथ उसकी बात नहीं मानती है। तभी कुछ समय के बाद मिस्टर कॉलिन्स मिसेस बेनेट से मिलता है। मिस्टर कॉलिन्स बोलता है, जिस तरह आपकी बेटी व्यवहार कर रही है उसे देखते हुए मैं विवाह का प्रस्ताव वापस लेता हूँ। इसके बाद मिसेस बेनेट काफ़ी दुखी हो जाती है, लेकिन मिसेस बेनेट की दुख तब और बढ़ जाती है जब कैरोलिन बिंगले का एक पत्र जेन बेनेट के पास आता है। जेन जब उस पत्र को पढ़ती है तो उसके चेहरे का रंग उड़ जाता है। उस पत्र में कैरोलिन बिंगले ने लिखा था, बिंगले फैमिली और डार्सी हम सब लंदन आ गए हैं और अब वहाँ कभी नहीं आने वाले हैं और बहुत जल्द मेरे भाई और डार्सी की बहन जॉर्जियाना की सगाई भी हो जाएगी। जेन काफ़ी दुखी जाती है। एलिजाबेथ जेन को समझाती है, यह सब बेकार की बात है। वह जानती है कि मिस्टर बिंगले तुमसे कितना प्यार करता है। एलिजाबेथ आगे बोलती है, मुझे लगता है कि वह चाहती है कि जॉर्जियाना का विवाह उसके भाई के साथ हो जाए और मिस्टर डार्सी का विवाह उसके साथ, पर मुझे नहीं लगता कि मिस्टर बिंगले को तुम्हारे बजाय मिस डार्सी के साथ विवाह करने के लिए वह राजी कर पाएगी। जेन बोलती है, मुझे नहीं लगता कि कैरोलिन मुझसे झूठ बोलेगी। एलिजाबेथ जेन को बोलती है, मुझे विश्वास है कि मिस्टर बिंगले तुम्हारे पास लौट आएगा। लेकिन दोस्तों, एलिजाबेथ गलत थी। मिस्टर बिंगले कई महीनों के बाद भी वहां नहीं आता है। और इस बीच एक दिन मिस्टर कॉलिंस चार्लट लूकस से मिलता है और उसको प्रपोज कर देता है। चार्लट तुरंत हाँ कह देती है। इसके बाद मिस्टर कॉलिंस चार्लट के माता पिता मिस्टर लूकस और मिसेस लूकस को भी मना लेता है। इधर मिसेस बेनेट ने जब चार्लट के विषय में सुना तो वह काफ़ी दुखी जाती है। एलिजाबेथ को भी विश्वास नहीं हो रहा था कि चार्लट कॉलिंस से विवाह कर सकती है, पर चार्लट एलिजाबेथ से कहती है, मेरी उम्र 27 वर्ष हो गई है, मेरे लिए प्यार का कोई महत्व नहीं है, मुझे तो बस एक अच्छा घर चाहिए और मुझे लगता है कि मिस्टर कॉलिन के साथ मैं खुश रहूंगी। एलिजाबेथ अपनी दोस्त से कहती है, मेरी प्रिय, मेरा ये कामना है कि संसार की सारी खुशियां तुम्हें मिले। कुछ दिन के बाद मिसेस बेनेट के भाई मिस्टर गार्डनियर और उनकी वाइफ लॉन्गबॉर्न क्रिसमस मनाने के लिए आते हैं। मिसेस बेनेट मिसेस गार्डनियर को बोलती है, क्या तुम विश्वास कर पाओगी, मेरी दो लड़कियों की सगाई लगभग हो गई थी, लेकिन अब कोई आशा नहीं है। मैं जेन को दोषी नहीं कहती हूँ, अगर उसके बस में होता तो वह मिस्टर बिंगले से विवाह कर लेती, लेकिन लिजी वह मिस्टर कॉलिन के साथ विवाह कर सकती थी, लेकिन अब मुझसे पहले मिसेस लूकस अपनी बेटी का विवाह कर लेगी। मिसेस गार्डनियर बोलती है, मुझे काफ़ी दुख है। और एक सप्ताह के बाद जेन गार्डनियर फैमिली के साथ लंदन चली जाती है और शीघ्र ही कॉलिंस और चार्लोट का विवाह भी हो जाता है और दोनों हंसफोर्ड चले जाते हैं। दो महीने के बाद मार्च में एलिजाबेथ लूकस फैमिली के साथ अपने दोस्त चार्लोट के यहाँ मिलने जाती है। चार्लोट अपनी दोस्त एलिजाबेथ को हंसफोर्ड में देखकर काफ़ी खुश होती है। अगले दिन कॉलिंस अपने मेहमानों को पूरा शहर घुमाता है और रविवार को उनकी मुलाकात लेडी कैथरीन डिबुर्ग से होती है। अगले दिन लेडी कैथरीन डिबुर्ग मेहमानों को अपने यहाँ डिनर पे बुलाती है। तभी मिस्टर डार्सी और उसका चचेरा भाई कर्नल फिट्स विलियम अपनी मौसी से मिलने वहां आता है। एलिजाबेथ डार्सी को देखकर काफ़ी गुस्सा हो जाती है, पर मेहमानों के सामने एलिजाबेथ डार्सी को कुछ नहीं कह सकती थी।
लेकिन अब डार्सी भी हंसफोर्ड लगातार आने लगा है। एक दिन मिस्टर डार्सी एलिजाबेथ से तब मिलने आया जब वह अकेली थी। डार्सी एलिजाबेथ से कहता है, मैंने अपनी भावनाओं को दबाने का काफ़ी प्रयास किया है, लेकिन मैं सफल नहीं हुआ। मुझे कहना ही होगा कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। डार्सी आगे बोलता है, अपनी पत्नी के रूप में मैं तुम्हें कभी नहीं चुनता। एक दूसरे से हमारा कोई मेल नहीं है, लेकिन मैं तुमसे इतना प्यार करता हूँ कि मुझे आशा है कि तुम मुझसे विवाह कर लोगी। एलिजाबेथ बोलती है, तुमने मेरे विषय में कभी भी एक भी अच्छी बातें नहीं की है। तुमसे घृणा करने के लिए मेरे पास कई कारण हैं। क्या मैं उस आदमी को स्वीकार करूंगी जिसने मेरी बहन की खुशियां को नष्ट किया है? डार्सी जोर से बोलता है, नहीं, और मुझे इस बात का दुख है कि तुम्हारी बहन की सगाई मिस्टर बिंगले के साथ नहीं हुई। एलिजाबेथ आगे बोलती है, विकम गरीब है और वह कष्ट में है, सिर्फ तुम्हारे कारण। डार्सी बोलता है, तो तुम ऐसा सोचती हो, धन्यवाद मुझे यह सब बताने के लिए। और डार्सी गुस्से से वहां से चला जाता है। एलिजाबेथ इतनी हैरान और दुखी थी कि वह कुछ और सोच ही नहीं पाई। और अगले दिन जब वह सुबह उठती है तब भी वह काफ़ी दुखी थी। वह बाहर आ गई इस आशा में कि चलने से उसका मन शांत होगा, पर वहां पर भी उसे डार्सी दिखाई देता है। डार्सी एलिजाबेथ से कहता है, मैं तुम्हारी ही प्रतीक्षा कर रहा था, क्या तुम इस पत्र को पढ़ोगी? पत्र देकर डार्सी वहां से तुरंत चला जाता है। एलिजाबेथ उस पत्र को पढ़ती है। उसमें लिखा हुआ था कि यह सच है कि मैंने बिंगले सिस्टर के साथ मिलकर यह कोशिश की थी कि बिंगले जेन को भूल जाए। मैंने बिंगले से कहा था कि जेन उसे प्यार नहीं करती है और जितना मैं देख सकता हूँ मुझे लगता है कि वह नहीं करती है। और जहाँ तक विकम की बात है तो मैं तुम्हें बता सकता हूँ कि किस तरह उसने मेरे पिता को मूर्ख बनाया और मेरी बहन के साथ उसने कैसा व्यवहार किया। तुम कर्नल फिट्सविलियम से बात क्यों नहीं करती? वह सारी सच्चाई जानता है। डार्सी आगे लिखता है, विकम पादरी नहीं बनना चाहता था, वह कानून की पढ़ाई करना चाहता था। मैंने उसे पैसे भी दिए थे, पर उसने सारा पैसा गंवा दिया। और पिछली गर्मियों में विकम ने उस औरत के साथ मिलकर एक योजना बनाई जो मेरी बहन जॉर्जियाना की देखभाल करती थी। जॉर्जियाना विकम से प्यार करने लगी थी और विकम ने उसे घर से भाग जाने के लिए उकसाया था। कारण था जॉर्जियाना का पैसा। पर जॉर्जियाना ने अंतिम घड़ी में अपना फैसला बदल लिया और मुझे सब कुछ बता दी। विकम झटपट नगर से चला गया। फिर लंबे समय तक हमने उसे नहीं देखा। पत्र पढ़ने के बाद एलिजाबेथ अपने मन में कहती है, मैं विकम के बारे में कुछ नहीं जानती थी, वह मुझसे अच्छी अच्छी बातें करता था। डार्सी ने मेरी भावनाओं को चोट पहुंचाई थी, इसलिए वह मुझे अच्छा नहीं लगता था। जो कुछ विकम ने मुझे कहा मैं उसे सच मानती रही। आखिरकार एलिजाबेथ अपने घर लॉन्गबॉर्न लौट गई। जेन भी अपने घर आ गई थी। एलिजाबेथ विकम के बारे में सारी सच्चाई जेन को बता देती है। कुछ समय के बाद एलिजाबेथ, मिस्टर गार्डनर और मिसेस गार्डनर एक साथ डर्बीशायर पेम्बरले हाउस घूमने के लिए जाते हैं। दोस्तों, पेम्बरले हाउस डार्सी का ही घर है, पर डार्सी उस समय कुछ काम से बाहर गया था। जब एक माली मेहमानों को आसपास की जगह दिखाने वाला था, तभी वहां अचानक डार्सी आ जाता है। एलिजाबेथ डार्सी को मिस्टर गार्डिनर और मिसेस गार्डिनर से मिलाती है। इसके बाद डार्सी खुद मेहमानों को पेम्बरले हाउस घुमाता है। शाम में डार्सी एलिजाबेथ को बताता है कि बिंगले, उसकी बहनें और मेरी बहन जॉर्जियाना कल यहाँ आ रहे हैं, क्या तुमसे मिलाने के लिए मैं उसे लेते आऊँ? एलिजाबेथ बोलती है, हाँ प्लीज़ उसे लेते आओ। और फिर डार्सी मेहमानों को वहीं रोक लेता है। एलिजाबेथ महसूस करती है कि डार्सी काफ़ी बदल गया है। अगले दिन डार्सी अपनी बहन जॉर्जियाना को लेकर आता है। एलिजाबेथ जल्द ही समझ गई कि जॉर्जियाना घमंडी नहीं थी, लेकिन वह बहुत शर्मीली थी। जल्द ही मिस्टर बिंगले भी आ गया। बिंगले एलिजाबेथ से मिलता है। बिंगले कहता है, मिस एलिजाबेथ, आठ माह बीत गए हैं आपके परिवार के किसी सदस्य से मिले हुए। आप सब बहनें क्या अच्छे से हैं और अभी भी अपने घर में ही रह रही हैं? एलिजाबेथ अपने मन में कहती है, अगर बिंगले ने जेन से अंतिम भेंट के बाद के महीने गिन रखे हैं तो वह अभी पे भी उससे प्यार करता होगा। मेहमानों को रात में पेम्बरले हाउस में ही डिनर के लिए इनवाइट किया जाता है, लेकिन एलिजाबेथ सारी रात डार्सी के बारे में सोचते रहती है। अगली सुबह एलिजाबेथ के पास जेन का एक पत्र आता है। पत्र को पढ़कर एलिजाबेथ काफ़ी परेशान हो जाती है। तभी वहां पर डार्सी आ जाता है। डार्सी एलिजाबेथ से पूछता है, क्या हुआ? एलिजाबेथ बताती है डार्सी को कि उसकी छोटी बहन लीडिया विकम के साथ भाग गई है। एलिजाबेथ कहती है कि मुझे इसी समय घर जाना होगा और फिर एलिजाबेथ अपने मामा मामी के साथ लॉन्गबॉर्न चले जाती है। जेन वहां पर बताती है कि लीडिया शायद लंदन में है। बेनेट फैमिली लीडिया की काफ़ी खोज करते हैं। मिस्टर गार्डनर भी लंदन चले गए थे उसकी खोज में। तभी एक दिन मिस्टर गार्डनर का एक पत्र आता है। उन्होंने लिखा था कि वे दोनों मिल गए हैं और उन्होंने अभी शादी नहीं किया है। विकम लीडिया से शादी तभी करेगा जब उसे कुछ पैसे दिया जाएगा। कुछ दिन के बाद मिस्टर गार्डिनर का एक और पत्र आता है। उन्होंने लिखा था कि विकम को पैसे मिल गए हैं और अब विकम लीडिया से शादी करने के लिए तैयार है और उनकी शादी उनके ही घर में होने वाली है और शादी के बाद वे लोग जल्द से जल्द ही लॉन्गबॉर्न आ जाएंगे। इधर मिस्टर बेनेट और बेनेट फैमिली काफ़ी परेशान थे कि मिस्टर विकम को मिस्टर गार्डिनर ने कितने पैसे दिए होंगे, पर जब लीडिया घर आती है तो वो बताती है कि मिस्टर विकम को पैसे डार्सी ने दिए थे। अब एलिजाबेथ को भी डार्सी से प्रेम हो जाता है और एलिजाबेथ डार्सी को हाँ कह देती है शादी के लिए, पर लेडी कैथरीन डी बर्ग को ये शादी मंजूर नहीं था, पर डार्सी उन्हें मना लेता है और अब जेन की बिंगले के साथ और एलिजाबेथ की डार्सी के साथ विवाह हो जाता है। अब मिसेस बेनेट भी काफ़ी खुश थी क्योंकि उनकी तीन बेटियों की शादी हो गई थी। जॉर्जियाना अपनी नई भाभी से काफ़ी प्यार करने लगी थी और जेन और बिंगले पेम्बरले के निकट ही एक घर में रहने लगे थे। और यही इस नॉवल का एक हैप्पी एंडिंग होता है। तो दोस्तों, आपको ये नॉवल कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम लोग फिर मिलेंगे एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।